कैसे हो आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। वैसे आप सभी को हैप्पी गणेश चतुर्थी। गणेश चतुर्थी की बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। आपकी सारी इच्छाएं, आपके सपने, सब कुछ जो भी आप चाहते हैं वो आपको मिले, यही मेरी तरफ से आपके लिए शुभकामना। बहुत दिन से सोच रहा था कि एक प्रॉपर video बनाया जाए ताकि आपसे बात की जाए। एक्टिंग से रिलेटेड सेशन वो तो मैं दिखा ही रहा हूँ, लेकिन मेरी लाइफ में क्या चल रहा है वो शायद वो टाइम ही नहीं मिल रहा है video बनाने का और बात करने का। मैंने कुछ प्लान बनाया है अपने यूट्यूब चैनल के लिए, Let's Act के, जिसमें हर दिन के अकॉर्डिंग कुछ वीडियोस हमने प्लान किए हैं। उसमें मंडे के लिए हम लोगों ने Monday Motivation ये टाइटल फाइनल किया है। तो हर मंडे को हमारा एक video आएगा जिसमें मोटिवेशनल कुछ ना कुछ बातें होगी ताकि आप अपने सपने के और करीब पहुंच सके। तो motivation की जहां तक बात है तो गुड न्यूज़ मैं आपको दे देता हूं, क्योंकि उस गुड न्यूज़ से आपके अंदर motivation आएगा कुछ करने का और डिसीजन लेने का शायद। तो गणेश चतुर्थी के मौके पर आप सबको जो Let's Act का थ्री मंथ का कोर्स है, सिक्स मंथ का कोर्स है या ऑनलाइन कोर्स है, उसमें टेन परसेंट आपको डिस्काउंट दिया जा रहा है। एक अक्टूबर को जो बैच शुरू हो रही है उस बैच के लिए। तो जो भी ज्वाइन करना चाहते हैं स्वरूपा मैम से बात कीजिए, जो नंबर नीचे दिया हुआ है इस नंबर पर कांटेक्ट कीजिए। जो भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको स्वरूपा मैम दे सकते हैं। बाकी जहाँ तक आज के सेशन की बात है, Monday Motivation की बात, तो मुझे लगता है कि हमारे लाइफ में गोल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और क्लियरिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर वो हमारे दिमाग में है, वो हमारे लाइफ में है, तो हम आगे बढ़ते ही रहेंगे, हमको कोई रोक नहीं सकता। जैसे अभी बारिश हो रही है और हम लोग कार में बैठ के video बना रहे हैं, आप दिखा सकते हो। हमारा सुनील जो सिक्स मंथ एक्टिंग ट्रेनिंग का स्टूडेंट है वो इस video को शूट कर रहा है। मैं चाहूँ तो आज का video नहीं भी बना सकता था, लेकिन मैंने सोचा यार नो एक्सक्यूज़, जब मेरे सब्सक्राइबर के साथ मुझे बात करनी है, ये video बनाने का मेरा मन है, तो ठीक है मैं कार में भी बना सकता हूँ। तो हमने कार में video बनाना शुरू किया। तो सक्सेसफुल होने के लिए या लाइफ में कुछ करने के लिए मुझे लगता है कि जो नेवर गिव अप वाला एटीट्यूड है ना, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्या होता है, अक्सर हम कुछ पाना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं और अचानक हमारे मन में डर आता है, शक आता है, अविश्वास आता है कि यार मेरे से होगा क्या। एक्टिंग की अगर हम बात करें, इतने सारे लोग एक्टिंग में भरे पड़े हैं, मैं जाऊंगा Mumbai, मैं एक्टिंग के लिए ट्राई करूंगा, मेरे से होगा क्या नहीं होगा, कहीं मैं वापस तो नहीं आऊँगा।
कहीं मैं कुछ नहीं कर पाया तो जो मेरे दोस्त हैं, जो मेरे रिश्तेदार हैं, उनको मैं क्या बताऊँ। बहुत सारे विचार आते हैं, बहुत सारे कन्फ्यूजन आते हैं अपने दिमाग में। लेकिन मुझे लगता है कि वहाँ पर जो विश्वास है आपके अंदर का कि ये मैं कर सकता हूँ, ये बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो बिलीफ में बहुत बड़ी ताकत है। हम जिस बात के बारे में सोचते हैं, विश्वास करते हैं, वो पूरा हो जाता है। अक्सर हम भगवान के पास जाते हैं और कुछ ना कुछ मांगते हैं, अपनी मन्नत होती है और हम बोलते हैं कि इस साल मुझे पास कर दे, मेरा बिजनेस ग्रो कर दे, मुझे ये चाहिए वो चाहिए। और हम उस भगवान के पास जाते हैं जिसको हम मानते हैं, जिसकी श्रद्धा है हमारे मन में। और उसके बाद क्या होता है पता है? उसके बाद एक महीना, दो महीना, चार महीने, छः महीने, साल भर में वो चीज़ें होते हुए आप देखते हैं और आपको लगता है अरे मेरी मन्नत तो पूरी हो गई, मैं उस भगवान के पास गया था और जो बात मैंने बोली वो पूरी हो गई। दरअसल पूरी इसीलिए हो रही है क्योंकि आपको अपने से ज़्यादा विश्वास भगवान पर है या उस यूनिवर्सल पावर पर है जिसको आप मानते हो। और वो जो मानना है, वो जो विश्वास है, वो जो श्रद्धा है, उसकी वजह से आप काम करना शुरू करते हो, आप अपॉर्चुनिटी को देखना शुरू करते हो, उसको ग्रैब करना शुरू करते हो और धीरे-धीरे आप उस दिशा में आगे बढ़ते हो। तो विश्वास, जितना विश्वास हमें अपने भगवान पर है, उतना ही विश्वास अगर आपको अपने ऊपर है तो मुझे नहीं लगता कोई रोक सकता है। मैं मेरा एग्जाम्पल बताऊंगा आपको। मैं मतलब शुरुआत मैंने फिल्म के पोस्टर बेचने से की थी, आपको यकीन नहीं आएगा। पिक्चर के जो पोस्टर होते हैं ना, हम लोग चार पांच लोग थे, मेरा भाई था और दो तीन लोग थे। हम लोग जिस एरिया में रहते थे औरंगाबाद में, वहाँ पर हमने चार पांच लोगों ने एक शॉप लिया था और उस शॉप का रेंट तब होगा शायद दो तीन हज़ार रुपये रेंट होगा। तो भाई तू दो सौ तीन सौ देगा, मैं दो सौ तीन सौ, दो सौ तीन सौ, ऐसा करके हम लोग रेंट देते थे। तो कोई स्क्रीन प्रिंटिंग का काम करता था, तो कोई फोटोग्राफी का करता था, तो कोई कपड़े बेचने का करता था, तो कोई कुछ करता था। अब बचा मैं, तो मैं क्या करूँगा? मैंने
Sorry, I can't do it.
ये हमारे गाड़ी का आवाज़ आया <laughs> जो एस्टर है, उसने उसको लगा उससे कोई बात की मैंने। मैंने सोचा मैं क्या करूँगा यार, तो मुझे तो पिक्चर से, फिल्मों से लगाओ, एक्टर से लगाओ। तो वहाँ पर औरंगपुरा नाम का एरिया है, जो औरंगाबाद के वो जानते होंगे, महाराष्ट्र वाला औरंगाबाद। मैं वहाँ जाता था, जाके पचास सौ रुपये के पोस्टर खरीदने के, और वो बाहर एक काउंटर लगाने का दुकान के बाहर, अजय देवगन, शाहरुख खान, सलमान खान, बच्चन, ये सारे हीरो के पोस्टर उसमें लगा देने के। छोटे छोटे कार्ड भी थे, जो मेरे ख्याल से नाइन्टीज़ वाले होंगे उनको पता होगा, हीरो के कार्ड्स मिलते थे छोटे, और वो हम लोग बेचते थे। मतलब एकदम पैसे की कमी थी, बहुत गरीब थे, ऐसा कुछ नहीं था। मेरे पिताजी जब मैं बारह साल का था तब उनकी डेथ हो गई।
वो होने के बाद फिर हम हॉस्टल लाइफ जिए। हॉस्टल लाइफ जिए तो दोस्त बन गए, फिर अपना कुछ करते हैं, बिजनेस करते हैं, आगे बढ़ते हैं। इस सोच से हम लोगों ने वो शुरू किया था। बहुत गरीबी थी, ऐसा नहीं था। तो वहाँ से शुरुआत की। उसके बाद बचपन में मुझे ऐसा लगता था कि यार पढ़ाई की क्या ज़रूरत है, पढ़ाई की ज़रूरत ही नहीं। मुझे जब एक्टिंग में इंटरेस्ट है, मुझे टीचिंग में इंटरेस्ट है, तो ये हिस्ट्री, ज्योग्राफी, मैथ्स वैसे क्यों झमेला है यार, ये ये मुझे नहीं चाहिए, ऐसा मुझे लगता था। और स्कूल भी बड़ा मरियल की तरह मैं जाता था, आधी नींद, आधे उठे हुए, और ज़बरदस्ती की स्कूल वो सब करता था मैं। और कैसे तैसे कर लिया, बताना तो नहीं चाहिए, लेकिन टेंथ में जो हमारा सेंटर आया था, वो सेंटर ऐसा था कि एक जगह से दूसरी जगह जाता है ना, वैसे चिट्ठियाँ आती थी हॉल के अंदर। खिड़की से चिट्ठी मारी, इधर की चिट्ठी कैच कर ली, सामने वाले ने लिखा, उधर से एक चिट्ठी आ रही, इधर लिखा, और जो टीचर है उसको कोई लेना देना नहीं था उस बात का। तो पढ़ाई तो करनी चाहिए थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली टेंथ में वही कॉपी करके पास हुए। उसके बाद इलेवन ट्वेल्थ आया, उसमें भी मेरे चाचा थे, उन्होंने बोला क्रॉप साइंस कर, क्योंकि हमारी खेती गांव में, तो क्रॉप साइंस कर, वो खेती वेती करके तो गांव में कुछ और बढ़िया करेगा। अब क्रॉप साइंस में घुसने के बाद अंग्रेजी समझ में नहीं आ रही है, वो क्रॉप में इंटरेस्ट है नहीं। ग्यारहवीं वैसे ही चली गई, बारहवीं भी चली गई। उसके बाद ग्रेजुएशन में लिया आर्ट। आर्ट मतलब वही हिस्ट्री ज्योग्राफी वाला सारा, वो भी सारा कॉपी करके पास हुआ। अगर कॉपी करते वक्त इंग्लिश में कॉपी चली तो मुझे मार्क है सेवेंटी फाइव, और अगर हिंदी में कॉपी नहीं चली तो मुझे मार्क है पैंतीस। ऐसा वाला आदमी मैं पढ़ाई में। फिर क्या वो कंप्लीट किया। कंप्लीट करने के बाद, क्योंकि बताने वाला नहीं था ना, पेरेंट्स नहीं थे, कोई थे तो हम सुनते भी नहीं थे, किसी की सुनते नहीं थे, अपना एक अलग ही जोन होता है वो उस एज में। उसके बाद फिर सोचा यार ड्रामा करे, ड्रामा करे, ड्रामा करे, कुछ तो करे, कुछ तो करे, तो कुछ शुरुआत हो नहीं पाई। और फिर मैंने फ़ोटोग्राफी सीख ली। उसके बाद एक कंपनी थी हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, उसमें काम करता था। उसमें हेल्थ से रिलेटेड कुछ चीज़ें थी, वहाँ पर भी ट्रेनिंग से रिलेटेड ही काम था, वो किया। और शादी होने के बाद,
Sorry, I can't do it.
अरे मेरी शादी हो गई है एस्टर, शादी शादी होने के बाद मेरा दिमाग चलने लगा। मेरी बीवी जो है वो बीवी मेरे लिए बहुत लकी बोल सकते हैं, क्योंकि इधर मैंने शादी की और उधर मैंने बैचलर इन ड्रामेटिक्स, औरंगाबाद में एक ड्रामा डिपार्टमेंट है, डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी, वहाँ पे बैचलर इन ड्रामेटिक्स का कोर्स है, वो मैंने ज्वाइन किया। और वहाँ से मेरी शुरुआत हुई नाटक की, असली शुरुआत। वो होने के बाद मैंने सोचा यार मुझे और पढ़ना है। तब मेरी उम्र थी उनतीस साल। उनतीस साल, शादी हो गई है, बीवी प्रेग्नेंट है, आप सोचो।
बैचलर इन ड्रामेटिक्स मैंने कर लिया था, उसके बाद मास्टर इन ड्रामेटिक्स करने के लिए मुझे Mumbai आना था। तो Mumbai आना है, बीवी बीवी बच्चे की ज़िम्मेदारी लेने की जगह मैं सोच रहा हूँ कि Mumbai जाके यूनिवर्सिटी में सीखूँ दो साल पोस्ट ग्रेजुएशन। घर चलाने के वांदे, पैसे नहीं, काम धंधे नहीं, लेकिन पढ़ाई तो करनी थी। तो मेरा एक है कि मैंने अगर कोई सोचा किसी बात को करना है मुझे तो करना है मतलब करना है, उसमें डर, शक, अविश्वास मैं आने ही नहीं देता। मुझे करना है, बात ख़त्म हो गई। तो फिर डिसीजन ले लिया। मेरे वाइफ ने बोला कि हाँ तुम करना है तुम्हें तो कर लो, मैं रोक टोक नहीं करूँगी। और फिर मैंने Mumbai University में आया, जो वहाँ पर भी ऑडिशन होते हैं, ग्रेजुएशन की रिक्वायरमेंट होती है, उसके बाद तो ऑडिशन होते हैं, ऑडिशन के बाद 25 स्टूडेंट को सेलेक्ट किया जाता है। 25 एडमिशन्स के लिए 100 लोग आए थे इंटरव्यू के लिए, ऑडिशन के लिए, और लकीली ऑडिशन में मैं सेलेक्ट हो गया। और 29 साल की उम्र में मैंने मेरी असली शिक्षा शुरू की, जो Mumbai University में मेरा पोस्ट ग्रेजुएशन हुआ। और वो जो पोस्ट ग्रेजुएशन के दरमियान मैंने सीखा, वो उसी ने मेरे लाइफ को बनाया, मैं ऐसा बोल सकता हूँ। एक समझ डेवलप हुई, एक्टिंग क्या होती है, कैसे करनी है, उसकी जो डेप्थ है वो गहराई मैंने वहाँ पर सीखी। वो सीखने के बाद मैं बाहर निकला। अभी एक ऐसा सवाल भी है जो बहुत बार आप लोग पूछते हैं, मेरे सब्सक्राइबर या नए लोग जो मुझे जानते नहीं, कि आप एक्टर क्यों नहीं बने, दिखते भी ठीक ठाक हो, बात भी ठीक ठाक करते हो, तो एक्टिंग भी ठीक ठाक करते ही होंगे, तो आप एक्टर क्यों नहीं बने। तो 2012 में मैं पास आउट हुआ, और पास आउट होने के बाद Mumbai में रहने का खर्चा कम से कम 5000, खाने पीने का खर्चा, और वो सारे झमेले करेगा कौन। लोग बोलते मम्मी पापा पैसे भेजो, यहाँ तो हम खुद ही पापा बन गए थे। साल दो साल का बच्चा था, उसकी जिम्मेदारी ले या खुद के खर्चे और खुद की वो सब चीज़ें करते रहे। तो मैंने सोचा यार क्या करे क्या करे, तो जो एकदम गर्म खून होता है ना, जैसे जोश एक एनर्जी के साथ जो सीख के निकला है, वो बंदे को फिर से कैमरा गले में अटकाना पड़ा और फोटोग्राफी शुरू करनी पड़ी। मेरे ही बैच के जो फ्रेंड्स थे उनके पोर्टफोलियोज में शूट करता था। उसके बाद वही फोटोग्राफी का काम शुरू कर दिया। साल भर फोटोग्राफी का काम किया, मेरा भी खर्चा चलाना था, घर पे पैसे भी भेजने थे। ऐसे में मैं ऑडिशन देता कैसे, ऐसे में मैं स्ट्रगल करता कैसे। एक बंदा था जिसने फ़ोटो शूट किया था, आकाश उसका नाम है, तो उसने बोला कि सर आप, आ, मैंने फ़ोटो शूट कर दिया। मैंने बोला कोई इंस्टीट्यूट में जाओ और एक्टिंग क्लास वहाँ से कर लो। तो उसने बोला जब भी आपसे बात होती है तो एक्टिंग की बहुत अच्छी बातें बहुत ईजी वे से आप बताते हो, तो आप ही सिखा दो। मैंने बोला सिखा तो सकता हूँ लेकिन Mumbai से औरंगाबाद मेरा आना जाना ज़रा मुश्किल होगा। तो उसने बोला सर महीने में तीन चार क्लास ले लो, जब भी आप आते हो तब क्लास ले लो, मैं समझ जाऊँगा, कर लूँगा। और वहाँ से Let's Act की शुरुआत हुई। फिर हम लोगों ने वर्कशॉप लेना शुरू किए और उसने बोला तब जब पैसे की कमी है, पैसा नहीं है और नॉलेज तो है, नॉलेज शेयर करना भी मुझे पसंद था, मुझे अच्छा लगता है, आज भी अच्छा लगता है, इसीलिए तो ये video बना रहा हूँ। तो, तो उसने बोला सर मैं पच्चीस हज़ार आपको दे सकता हूँ। मैंने बोला पच्चीस हज़ार अच्छी बात है यार, अपना नॉलेज ही तो शेयर करना है और तो ऑलरेडी हम ऐसी भी बातें करते ही एक्टिंग के बारे में, तो सही है, करते हैं। और वहाँ से एक्टिंग का क्लास शुरू हुआ, एक से दो, दो से चार, चार से छः, छः से आठ, आठ से दस, औरंगाबाद में सारे स्टूडेंट आ गए और Let's Act की शुरुआत हो गई। मेरा एक फ्रेंड है देवरूप शर्मा, उसने ये नाम दिया था। मैंने बोला यार एक नाम सजेस्ट कर, तो उसने सात आठ ऑप्शन भेजे, उसमें से Let's Act ये मैंने फाइनल किया कि रुको मत, एक्ट करो। एक्ट मतलब एक्टिंग भी और एक्शन भी, कि ज़िंदगी में रुकना नहीं है, हमेशा आगे बढ़ते रहना है। वो शुरू किया। वो शुरू करने के बाद तीन चार साल मैंने औरंगाबाद में Let's Act को चलाया और वहाँ के बहुत सारे स्टूडेंट आज इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, सीरियल में, फिल्मों में, और बहुत अच्छे से हम लोगों ने काम किया वहाँ पर। उसके बाद एक समय आया कि यार विनय तू Mumbai गया क्यों था? तो Mumbai गया था एक्टिंग से रिलेटेड इंडस्ट्री में कुछ करने, और तू यहाँ ट्रेनर बन गया, तो एक्टिंग कब करेगा? तो मैंने बोला हाँ यार तब पैसे नहीं थे, अब पैसे भी आ गए, अब कौन रोक रहा है। तो पता नहीं बाद में क्यों मूड नहीं बन पाया, लेकिन मैं ट्रेनिंग में इन्वॉल्व होते गया, ट्रेनिंग करने में मुझे खुशी मिलने लगी, स्टूडेंट के साथ रिलेशन बन गए, बहुत अच्छे से एक परिवार की तरह हम सारी चीज़ें रन करते थे। तो इसीलिए एक्टिंग की शुरुआत मैंने नहीं की। एक बात हुई कि औरंगाबाद में एक्टिंग क्लास चलाते चलाते मुझे लगा कि मैं औरंगाबाद में अटक गया हूँ, क्योंकि हर छोटे शहर का बंदा सोचता है कि मैं Mumbai पहुँचूँ, क्योंकि Mumbai मेरी असली जगह है, वहीं पे तो मुझे काम करना है। ऐसा मुझे भी लगा कि ठीक है ट्रेनिंग ही मुझे करना है, मुझे कोचिंग इंस्टीट्यूट ही डालना है, तो क्यों ना Mumbai में डाले। फिर Mumbai में शुरुआत की तो Mumbai में अगेन ज़ीरो से शुरुआत करनी पड़ी। म्हाडा में रहते थे हम लोग, म्हाडा में छोटे छोटे घर बारह पंद्रह हज़ार रुपये रेंट से मिलते हैं। अगर रेंट टाइम पे नहीं दिया तो ओनर बोलते थे कि भाई का औकात नहीं है लेने की, तो रूम लिया क्यों तुमने, रूम छोटा सा। तो फिर वर्कशॉप लेते थे, फ्री वर्कशॉप लेते थे पहले, वो सब करते करते फिर जिन स्टूडेंट को ट्रेनिंग अच्छा लगता था, एक के बाद दो, दो के बाद चार, चार के बाद दस, इस तरीके से स्टूडेंट जुड़ते गए और एक कारवां बनते गया।
फिर अंधेरी में अपना अंधेरी में अपना एक्टिंग क्लास था, जिस जो क्लास घंटे के लिए लेते थे हम लोग, जैसे पर आवर फाइव हंड्रेड रुपीज़ दे के लेते थे, वही बाद में फुल टाइम ले लिया। वो होने के बाद फिर ट्रेनिंग इंडस्ट्री से रिलेटेड ही हमारा काम चल रहा है, एक्टिंग कोचिंग से रिलेटेड ही काम चल रहा है। फिर मैंने सोचा कि मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स को अंधेरी में बहुत खर्चा होता है रहने के लिए, क्योंकि पाँच हज़ार दस हज़ार पर स्टूडेंट रहने का खर्चा आता था और वो जो रहने की सुविधा थी वो बहुत नॉर्मल थी, गली मोहल्ले टाइप की, म्हाडा में। तो मैंने सोचा यार क्या करें, ऐसे में अपॉर्चुनिटी आई घर लेने की। मतलब हमने घर लेने का डिसीजन लिया और घर लेने का डिसीजन लेने के बाद विरार में एक शाहपुर जी का प्रोजेक्ट है, वो हमने देखा तो बहुत प्यारा, बहुत सुंदर, सारी अम्यूनिटीज़ है, स्विमिंग पूल से लेके सब चीज़ें समझ लो सब है वहाँ पे। बीस बाईस मंजिला टॉवर है। मैंने सोचा यार हम फैक्ट्री है, हम माल बनाते हैं, तो माल बनाने वाले को मार्केट में बैठने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं अंधेरी में रहूँ क्या, मैं विरार में रहूँ क्या, मेरे लिए इम्पोर्टेंट है मेरे स्टूडेंट्स को कोर्स सस्ते में जाए, रहने की सुविधा अच्छी हो और वो चीज़ें आराम से कर सके। तो मैंने घर यहाँ परचेस कर लिया। घर लेने के बाद फिर मैंने सोचा मैं रोज़ अंधेरी आना जाना नहीं करूँगा, मैं यहीं पर मेरी इंस्टीट्यूट शिफ्ट करता हूँ। अंधेरी के क्लास के डबल जगह मैंने यहाँ पे ले ली विरार में, और यहाँ पर हमने क्लास शुरू किया। और luckily all over the India से जो स्टूडेंट है वो यहाँ पर आते हैं, सीखते हैं। बहुत अच्छा हॉस्टल है जहाँ पर एक ही रूम में दो स्टूडेंट रहते हैं, बेड है, अलमीरा है, साफ़ सफाई है, सिक्योरिटी, हर चीज़ उनको यहाँ पर दी जाती है। और बहुत सक्सेसफुली हम लोग काम कर रहे हैं। कार जो पहले थी एक्टिवा थी, फिर वैगन आर ली, अभी एम जी एस्टर ली, टॉप मॉडल। लाइफ में ग्रो कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। स्टूडेंट भी जो सीखने आते हैं Let's Act में, तो बहुत सारे स्टूडेंट अभी काम कर रहे हैं, कोई सीरियल में, कोई फिल्मों में। जो टिक के रहा Mumbai में वो काम कर रहा है। बहुत सारे लोग अपने middle class, lower middle class इस रेंज से आते हैं, कोर्स करते हैं, सीखते हैं, ट्रेनिंग लेते हैं, लेकिन टिकते नहीं है। अब Mumbai में टिकेंगे नहीं तो बनेंगे कैसे? वो थोड़ा चैलेंज हम लोग फेस कर रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में वो भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद मैंने सोचा कि स्टूडेंट्स को एक्सपोजर मिलना चाहिए, तो हम लोगों ने Let's Act प्रोडक्शन नाम से एक चैनल शुरू किया है जिस पर हम शॉर्ट फिल्म्स बनाते हैं। जो भी हमारे स्टूडेंट्स हैं Let's Act में आने वाले, उन स्टूडेंट को एक्सपोजर मिले, उनका चेहरा फेमस हो। अगर video वायरल होते हैं तो हमारे स्टूडेंट की एक्टिंग, उसका काम भी लोगों तक पहुंचेगा। तभी ज़माना सोशल मीडिया का है। उस मकसद से हम लोगों ने सिक्स मंथ का एक एडवांस कोर्स बनाया, जिसमें स्टूडेंट का चार घंटे क्लास होता है मंडे टू सैटरडे। उसके अलावा बाद में भी वो यहाँ पर रह सकते हैं, वो प्रैक्टिस के लिए रुक सकते हैं और वो उनको कोई रोक टोक नहीं है, क्योंकि ये एडवांस कोर्स है।
और उन्हीं स्टूडेंट के साथ दो शॉर्ट फिल्म्स हम लोगों ने करने का डिसीजन लिया कि दो शॉर्ट फिल्म में उनको काम देंगे, प्रोफेशनल टीम के साथ वो करेंगे। और वो चैनल बनाया, उस पर आप जाकर देख सकते हैं। मेरे ख्याल से बारह पंद्रह शॉर्ट फिल्म्स अभी तक अपलोड हो गई है पिछले एक डेढ़ महीने में। तो जो हमारे six month advance acting training के स्टूडेंट है, एक एक ने दो दो शॉर्ट फिल्म की जगह सात सात आठ आठ शॉर्ट फिल्म में काम कर लिया। अभी जो सुनील शूट कर रहा है video, सुनील को देख के मुझे बहुत अच्छा लगता है। वो बोलता है सर मैं प्रोफेशनल एक्टर बन गया हूँ, यही सोच के मैं काम करता हूँ। मुझे बहुत ज़बरदस्त लगता है उसको देख के कि कुछ ही महीने पहले आया हुआ स्टूडेंट आज इतना कॉन्फिडेंट है एक्टिंग करने के लिए। तो वही हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। बाकी इंडस्ट्री में टिक के रहेंगे तो, तो ऐसा कोई काम नहीं है जो इम्पॉसिबल है, ऐसा कोई चीज़ है नहीं जो हम अचीव नहीं कर सकते। टिक के रहना बहुत ज़रूरी है, विश्वास के साथ काम करना बहुत ज़रूरी है। और मेरी जो जर्नी मैंने आपको बताई, Monday Motivation है, नया सेगमेंट हम शुरू कर रहे हैं, तो कुछ प्लान्ड video नहीं था कि मैं क्या बोलूँगा, कैसे बोलूँगा, कुछ पता नहीं था। एक फ़्लो में बात निकली और मैंने बात आपको बोल दी। मेरे लाइफ का रूल एक ही है कि जो भी डिसाइड किया वो अचीव किया। इम्पॉसिबल मेरे लिए कुछ भी नहीं है, ना मुझे सुनाई नहीं देता और मुझे करना है तो करना है, that's it. बहुत सारे जो एक्टर्स हैं वो क्या करते पता है, वो पहले ही सोचते कौन हमें काम देगा, कौन हमें इंडस्ट्री में लॉन्च करेगा, कौन हमें किस तरीके से करेगा। देखो, आप पहला ध्यान अपने आप को बनाने के लिए लगाओ कि मैं अच्छा एक्टर बनूंगा, मुझे एक्टिंग आएगी, मैं वो सारे स्किल सीखूंगा, तो मुझे रोकेगा कौन। दुनिया भर के ऑडिशन Mumbai में चल रहे हैं, हमें जाना है, अपना ऑडिशन देना है, अपने आप को प्रूव करना है। काम की कोई कमी है नहीं इंडस्ट्री में, काम की कमी होती तो इतने सारे एक्टर काम नहीं करते होते। सो विश्वास खुद पर रखो। और हम लोग हैं ना यहाँ पर, आए दिन हम लोगों को प्रोडक्शन हाउस से कॉल आते हैं, ये रिक्वायरमेंट है, वो रिक्वायरमेंट है, वहाँ पर हम लोग भेजते हैं। ऑडिशन की अपडेट देने वाले बहुत सारे ऐप्स है, बहुत सारे लोग हैं, पेड ग्रुप है, फ्री ग्रुप है, वहाँ पर दिन भर के सौ ऑडिशन के अपडेट आते हैं। वहाँ पर पहुँचना है अपने को। ऑनलाइन भेजो, ऑफलाइन Mumbai में हो तो जाके ऑडिशन दो। और है क्या, ये काम टफ है ही नहीं। लेकिन एक बात याद रखो कि अगर आप ये अचीव करते हो तो आपकी पिछली सात पुश्तों में किसी को इतना सक्सेस मिला नहीं होगा जितना आपको मिलेगा, ये मेरी गारंटी। अगर आप में बात है और आप टिक के रहे तो बहुत कुछ देती है इंडस्ट्री, बहुत कुछ देती है। शाहरुख खान को देख लीजिए, नवाजुद्दीन सिद्दीकी को देख लीजिए, मनोज वाजपेयी को ले लीजिए, कितने सारे एक्टर्स हैं जिन्होंने कभी गिव अप नहीं किया। गिव अप करना क्यों है? शाहरुख खान जैसे सुपरस्टार आज जो जवान और पठान ये सुपर डुपर हिट हुई, लेकिन उसके पीछे के चार पाँच साल कैसे गए देखे आपने?
क्या होता होगा एक सुपरस्टार जब फैन फ्लॉप हो गई और बहुत सारी पिक्चरें फ्लॉप हो गई, जब वो स्टारडम हिलता है ना, तो क्या हालत होती होगी? मेरे ख्याल से वही हालत होती होगी जो एक नए एक्टर की होती है, जो एक न्यू कमर की, जो एक एस्पायरिंग एक्टर की होती है। लेकिन जोश, जुनून, एनर्जी इसी एज में। और हम, शाहरुख ने तो सब कुछ पा लिया है, उनके पास सब कुछ है, हमें तो बहुत कुछ पाना है, बहुत कुछ करना है। अब अगर हम डल होंगे, अब अगर हम एक्शन ओरिएंटेड नहीं रहेंगे, तो फिर आगे बढ़ेंगे कैसे? आप गांव में बैठे हैं, पिछले दो साल से, तीन साल से, चार साल से आप सोच रहे हैं कि मैं एक्टर बनूंगा, सोच रहे हैं ना? Action, what about action? Action means वो फाइट वाली एक्शन नहीं, कदम बढ़ाना, वो पाने के लिए कदम बढ़ाना, वो आप कर रहे हैं। आप Mumbai नहीं आ सकते, आप घर बैठे सीखिए, ऑनलाइन कोर्सेज भी अपने। Mumbai आ सकते हैं, ऑफलाइन कोर्स कीजिए। डायरेक्ट ऑडिशन देंगे तो कोई ना कोई आपको लूटने वाला मिलेगा और बोलेगा मैं डायरेक्ट पिक्चर में लॉन्च करता हूँ, इतने पैसे भरो, आर्टिस्ट कार्ड बनाओ, फोटो शूट करो, ये करो, वो करो और ख़त्म। मैं ये नहीं बोलता कि आर्टिस्ट कार्ड बनाना ही बनाना, मैं ये नहीं बोलता कि आर्टिस्ट कार्ड बनाना नहीं चाहिए, फ़ोटो शूट करना नहीं चाहिए। पॉइंट ये बता रहा हूँ मैं कि जिनको शॉर्टकट चाहिए उनको ऐसे फेक लोग मिलेंगे और वो लोग लूट लेंगे आपको, आपको कुछ नहीं मिलेगा। उसके बाद शायद आपकी हिम्मत भी नहीं होगी आगे कुछ शुरू करने की। इसीलिए खुद पर विश्वास रखिए। Monday Motivation सेशन में मैं यही बताना चाहता हूँ कि मैं अगर फिल्मों के पोस्टर बेचने वाला लड़का आज Mumbai में खुद की एक्टिंग क्लास चला रहा हूँ, खुद का घर है, सेटल लाइफ जी रहा हूँ, तो आप क्यों नहीं? क्यों खुद को रोक रहे हैं? क्यों डिसीजन नहीं ले रहे हैं? किस बात का डर है आपको? कोशिश तो कीजिए। जिस गांव में, जिस शहर में, जिस जगह पर बैठे हैं, वहीं पैदा हुए, वहीं रहे, वहीं मर गए। अरे कोई तो होना चाहिए जो उस गांव से निकल के एक लेवल पे पहुंचा और आज उस गांव की आइडेंटिटी तुम्हारी वजह से बन रही है। आपको नहीं लगता वो आप हो? बात सिर्फ एक्टिंग के प्रोफेशन की नहीं है। जो कुछ भी आप करना चाहते हैं, जिस भी फील्ड में जाना चाहते हैं, just do it. Nothing is impossible, you can do it.